और ये सुरक्षित कितना है?
देखो, सेफ्टी तो हंड्रेड परसेंट है। अब इस पे बहुत लोग क्वेश्चन उठाएंगे क्योंकि अखबार में कुछ ना कुछ छपता रहता है सेफ्टी को लेकर के। अगर हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी को सर्जरी मान के किया जाए, प्रॉपर तरीके से, एकदम बढ़िया प्रिकॉशंस लेके, स्टेरिलिटी के प्रिकॉशंस लेके, और जैसा मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने अभी सितंबर में पेपर जारी किया था जिसमें उन्होंने कहा कि हेयर ट्रांसप्लांट एक ऐसी व्यवस्था में होना चाहिए जहाँ पे आईसीयू की व्यवस्था होनी चाहिए, बेहोशी वाले डॉक्टर्स की व्यवस्था होनी चाहिए, पूरा लाइफ सेविंग इक्विपमेंट्स और ड्रग की व्यवस्था होनी चाहिए, मतलब मोटा मोटा एक हॉस्पिटल में होना चाहिए, तो वो सेफ है। अगर सर्जन सारे प्रिकॉशन लेके कर रहे हैं और हॉस्पिटल जैसे सेटअप में कर रहे हैं या एक ऐसे सेटअप में कर रहे हैं जो कि सारी व्यवस्था आप बना के रखे हुए हैं, ये किसी हॉस्पिटल के बहुत क्लोज है, प्रैक्टिस्ड हैं, ट्रेंड सर्जन हैं या ट्रेंड डर्मेटोलॉजिस्ट हैं जिनको अपनी पढ़ाई में इस चीज़ की ट्रेनिंग मिलती है कैसे पेशेंट हैंडल करते हैं, तो वो बिल्कुल सेफ है। समस्याएं कहाँ होती हैं? जहाँ पे अनट्रेंड लोग यूट्यूब से देख करके सीख जाते हैं और फिर सोचते हैं अब हम कर लेंगे। देखो, हेयर ट्रांसप्लांट करना आसान है, अच्छा रिजल्ट देना थोड़ा मुश्किल है और पेशेंट की सेफ्टी मेंटेन करना, वो जब सब में दिक्कत नहीं होती लेकिन किसी किसी में दिक्कत होती है तो उस दिक्कत को इमीडिएटली टैकल करना वो एक डॉक्टर को ही आता है। इसीलिए तो मेडिकल की पढ़ाई होती है। वैसे तो यूट्यूब देख के कोई भी मेडिकल की पढ़ाई कर लेगा, किताबें तो वही मार्केट में मिलती है ना। जब मैं पढ़ रहा था, जब मैं मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था तो मैं डॉक्टर थोड़ी था, मैं भी तो स्टूडेंट से ही मेडिकल कॉलेज में गया, मैंने कुछ किताबें पढ़ी और उन किताबों को पढ़ के मैं डॉक्टर बन गया। तो मतलब क्या कोई भी व्यक्ति उन किताबों को पढ़ के डॉक्टर बन जाएगा या कोई भी व्यक्ति उन किताबों को देख करके और यूट्यूब पे वीडियोस को देख के वो पर्टिकुलर सर्जरी कर लेगा? नहीं। न केवल किताबें पढ़ते हैं, अपने सीनियर्स के साथ वक्त गुजारते हैं जहां पे तरीके से बहुत सारी चीज सिखाई जाती है, वो चीजें किताबों को पढ़ के नहीं आती। और इसीलिए उसको एक ट्रेनिंग का नाम दिया गया, इसीलिए उसको एक डिग्री का नाम दिया गया, इसीलिए उसको एक सर्टिफिकेशन का नाम दिया। अगर सर्टिफाइड प्रोफेशनल है जिसको क्रमबद्ध तरीके से हर चीज सिखाई जाती है, अच्छा हो रहा है तो वो भी बहुत बढ़िया है, और अगर कुछ गड़बड़ हो रही है तो उसे कैसे मैनेज करना है उसकी भी उसको शिक्षा दी जाती है, तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई भी गड़बड़ होती है या होनी चाहिए। सेफ्टी वाइज हेयर ट्रांसप्लांट त्वचा की सर्जरी मोटा मोटा हंड्रेड परसेंट सेफ कहूंगा।